उधारण 14 कोश्टक में 2x धन 5 गुणित कोश्टक में 3x की घात 2 धन 4x धन 6 गुणनफल की घात बताईए बहुपद 2x धन 5 यह हमारा पहला बहुपद है इसको हम दूसरे बहुपद को हम गुणा करेंगे तो यहां 3x का घात 2 धन 4x धन 6 यह हम दूसरे कोश्टक में लिखेंगे अब हम पहले बहुपद के पहले पद को दूसरे बहुपद से गुणा करने के लिए पहले बहुपद का पहला पद 2x गुणित दूसरे बहुपद को पूरा यहां पे हम लिखेंगे 3x अखा 2 धन 4x धन 6 कुश्टक बन अब पहले बहुपत का दूसरा पद धन 5 को हम पुना दूसरे बहुपत से गुणा करने के लिए इसे हम कुश्टक में लिखेंगे 3x अखा 2 धन 4x धन 6 कुश्टक बन बराबर 2x जो है वो दूसरे बहुपत से के सभी पदों से गुणा होंगा तो हमें प्राप्त होंगा 2x गुणित 3x अखा 2 धन 2x गुणित 4x धन 2x गुणित 6 धन 5 गुणित 3x अखा 2 धन 5 गुणित 4x धन 5 गुणित 6 बराबर यहां गुणा करने के लिए गुणांकों का गुणा होंगा तो हमें कुश्टक में लिखेंगे 2 गुणित 3 इसके बाद 4x गुणित 1 गुणित 2 धन 2 गुणित 4 पुना 1 गुणित 1 धन 2 गुणित 6 जिसे हम कुश्टक में लिखेंगे और यह 1 धन 5 गुणित 3 एकस गहात 2 धन 5 चौक 20 एकस धन 5 के 30 बराबर दो तिया 6 एकस गहात 1 धन 2 बराबर 3 धन 2 चौक 8 एकस गहात 1 धन 1 धन 2 छक्के 12 एकस धन 5 तिया 15 एकस गहात 2 धन 20 एकस धन 30 बराबर अब हम सजाती पद को एक साथ लिखेंगे तो यहाँ 6 एकस गहात 3 अकेला है इसके बाद 8 एकस गहात 2 और 15 एकस गहात 2 सजाती पद हैं फिर धन 12 एकस का धन 20 एकस सजाती है धन 30 चरांक बराबर 6 एकस गहात 3 धन 15 एकस गहात 2 धन 12 और 20 32 एकस धन 30 चुकि एकस की सबसे बड़ी घात 3 है तो यहाँ बहुपत की घात 3 है